नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy 2.0 पर। मैं हूं Ankit Avasthi, आप हैं मेरे साथ 12 अगस्त 2022। Real News and Analysis सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद महत्वपूर्ण, फिर चाहे आप UPSC, SSC, बैंकिंग, रेलवे, जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, यदि वहां पर current affairs with proper analysis पूछा जाता है तो आप सभी साथियों का स्वागत है। पेन पेपर हाथ में रखिए, इंडिया और वर्ल्ड का मैप साथ में रखिए, जल्दी से session को शेयर कर दीजिए, सभी साथियों को लाइव आने का इनविटेशन भेज दीजिए और जानना शुरू करिए क्या कुछ हो रहा है दुनिया में आज के दिन। शुरुआत करते हैं आज की प्रमुख सुर्खियों से, लेकिन उससे पहले सबसे जरूरी जानकारी, जानकारी रेफरल कोड के संबंध में। रेफरल कोड ANKIT10, जिसका यूज करके Unacademy के किसी भी subscription पर 10% डिस्काउंट प्राप्त किया जा सकता है, लेकिन आज रात 12 बजे तक यह ऑफर 20% डिस्काउंट के साथ चल रहा है। फिर चाहे UPSC कैटेगरी हो या SSC, जहां पर मेरा बैच आने वाला है इस वीकेंड पर। साथियों, इसके साथ साथ एक महत्वपूर्ण जानकारी यह भी कि 13 अगस्त यानी कि कल शाम 6 बजे आप लोगों के लिए एक UPSC टॉपर के साथ one to one interview session में लेकर आ रहा हूं, जिसमें सवाल होंगे आपके, जवाब होंगे इनके, पूछने वाला रहूंगा मैं। यानी एक ऐसा session जिसे आप आस्क मी एनीथिंग session कह सकते हैं। ऑल इंडिया रैंक 50 के साथ कल हम शाम को 6 बजे Unacademy के प्लेटफॉर्म पर फ्री ऑफ कॉस्ट सभी के लिए एक session करने जा रहे हैं, जिसका लिंक मैं आपको session के अंत में कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा। इसके साथ साथ आपको टेलीग्राम पर, यानी Ankit Avasthi सर के नाम से जो टेलीग्राम है, वहां पर भी प्राप्त हो जाएगा, आप वहां से भी उसे ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से एक और session आपके साथ होने जा रहा है परसों, यानी कि 14 अगस्त शाम 7 बजे, जिसमें ऑल इंडिया रैंक 39 के साथ प्रीलिम्स की स्ट्रेटजी डिस्कस की जाएगी। पूछा जाएगा कि उन्होंने प्रीलिम्स की तैयारी किस प्रकार से की थी। यदि आप चाहते हैं इन सेशंस को ज्वाइन करना तो आज ही अपने मोबाइल के अंदर या लैपटॉप में Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिए और उसके साथ में दिए गए लिंक पर क्लिक करके, जो मैं आपको अभी कमेंट बॉक्स में दूंगा, इसके साथ साथ आप मेरे टेलीग्राम पर भी इसके लिंक प्राप्त कर सकेंगे। करना सिर्फ इतना है कि आपको मेरा रेफरल कोड ANKIT10 यूज करके क्लास में एंट्री करनी है, ताकि आपको क्लास इजीली अवेलेबल हो जाए। चलिए शुरुआत करते हैं आज के session की। सबसे पहले आज का motivation. We can not always build the future for your for our youth, but we can build our youth for the future. खैर, ये होने के लिए तो एक मतलब बड़े नेताओं वाला भाषण है, लेकिन आप अपने यूथ को खुद से भी रिलेट कर सकते हैं कि आपसे ही दुनिया का भविष्य है, इसे आप समझ सकते हैं। यानी आपने जो आज अपने ऊपर इन्वेस्टमेंट किया है, जो आज के बहुत से मेरे प्यारे साथी नॉलेज के रूप में कर रहे हैं, उनका यह इन्वेस्टमेंट भविष्य के देश का निर्माण करेगा, यह हमारी कामना है। शुरू करते हैं आज के session को। साथ में है वैभव, रोहित, अर्चना, कटप्पा, सुशांत, ईशा, सुनीता, विमल, गुन, तीरथ, साक्षी, वेदानंद, दाऊ, अरविंद, विमल, योगेश, वैभव, सभी साथियों का स्वागत। वेरी गुड इवनिंग। आप सभी के प्यार और इतने सारे इंतजार के लिए तहे दिल से धन्यवाद। session को शेयर कर दीजिए, जानना शुरू करते हैं। आप में से बहुत से लोगों के मन में मतलब ये सवाल था, सर इतने दिन से rna क्यों नहीं हो रहा है? साथियों, rna ना होने के पीछे का सबसे बड़ा कारण था मेरी अनअवेलेबिलिटी। मैं था ही नहीं, मैं कहीं बाहर आउट ऑफ स्टेशन गया हुआ था किसी ऑफिशियल पर्पज से, इस वजह से मैं आपके साथ में क्लासेस नहीं कर पा रहा था। फिर भी जैसा जैसा मुझे मौका या समय मिल रहा था, मैं आपके साथ जानकारियां जरूर साझा कर रहा था छोटे छोटे वीडियोस के माध्यम से। ठीक है, आप लोग मुझे कॉपरेट करते हैं, यही मेरे जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक है कि आप मुझे पेशेंसली इंतजार के साथ सुनने के लिए वेट करते हैं। इससे अच्छा मेरे लिए क्या हो सकता है। तो आप सभी के इस प्यार के लिए शुरुआत में ही धन्यवाद दे देता हूं, ताकि आपको ये ना लगे कि आपका इंतजार जाया गया। आपका इंतजार बहुत ज़्यादा मायने रखता है मेरे लिए भी और विशेष रूप से पूरी wifistudy 2.0 टीम के लिए भी। वो आपके इस प्यार से बहुत मोटिवेटेड फील करते हैं। यही कारण है कि जब आपकी क्लासेस नहीं हो पाती तो जिधर आपके मैसेजेस आ रहे होते हैं कि rna कब होगा, उससे कहीं ज़्यादा टीम के मैसेजेस आ रहे होते हैं कि rna कब होगा, बच्चे पूछ रहे हैं आप rna कब शुरू करने वाले हैं। ठीक है, चलिए तो साथियों शुरू करते हैं आज के session को। हाँ जी, आकाशदीप लिख रहे हैं, इतना तो गर्लफ्रेंड भी वेट नहीं कराती सर जी। क्या बात है, मतलब इस बात पे तो मैं क्या ही बोल सकता हूं, क्योंकि मेरी गर्लफ्रेंड्स ने आज तक मुझे वेट नहीं कराया। हो सकता है आपके साथ कुछ और मामला फंसा हुआ हो। चलिए शुरुआत करते हैं साथियों आज के session की। session बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि इन दिनों, जिन दिनों मैं rna नहीं ले रहा था, मैं आपको काफी सारे इश्यूज करा रहा था। उन इश्यूज में अगर आपको ध्यान हो तो एक इशू मैंने कराया था जिसमें बताया था कि हाल ही में बांग्लादेश के विदेश मंत्री नहीं, वित्त मंत्री ने दुनिया के विशेष रूप से विकासशील देशों को एक लाइन कही थी, और वो ये कहा था कि भैया हो सके तो किसी से लोन ले लेना, लेकिन चीन से लोन मत लेना। चीन से लोन लेने का मतलब है कि लेने से पहले दो बार सोचना। आपको याद होगा मैंने एक इस प्रकार का session किया था, अब तो खैर हालांकि इसको काफी लोग देख चुके हैं, कल की कटिंग है इसके अंदर। चीन से कर्ज लेने से पहले दो बार सोचें, ऐसा बांग्लादेश की तरफ से कहा गया था, बांग्लादेश के वित्त मंत्री ने कहा था। अब ये सोच या समझ बांग्लादेश को तो आ गई, और बांग्लादेश को क्यों आई? क्योंकि उसने श्रीलंका के बिगड़े हुए हालात देख लिए और खुद को समझ लिया। ये मैंने आपको बताया था। लेकिन लेकिन नेपाल को समझ नहीं आई। और साथियों न्यूज ये है कि नेपाल को चीन दे रहा है 15 बिलियन रुपए, नेपाली रुपया। कितना? 15 बिलियन रुपया। हालांकि मिलियंस में इसकी वैल्यू कम है, लेकिन नेपाल के लिए तो ये अपने आप में बहुत बड़ी रकम है भाई। 15 बिलियन रुपया दे रहा है ताकि नेपाल में चीन इन्वेस्ट कर सके।
साथियों, ये समझिए कि कर्जे की लग्जरी देने जा रहा है। कर्जे की लग्जरी किसको? नेपाल को। कौन? चीन। लाख समझाने पर भी कोई ना समझे तो इसे ना समझ नहीं, गुस्ताखी कहते हैं। जनाब, यही हो रहा है कि China encourage Nepal to live luxuriously with it on loan, alarm bell for the another debt trap. आप न्यूज को इस प्रकार से समझ लें कि चाइना नेपाल को जितना मोटिवेट कर रहा है कि आप तो चिंता मत करिए, आप तो बस कर्जा लीजिए जनाब, बाकी मस्त रहिए, बिंदास जिंदगी जीने की कोशिश करिए, खुश भी हो जाइए क्योंकि आप हिमालय की गोद में बसे हैं। जनाब, लग्जीरियस गुड्स की आदत तो डाल दोगे, लेकिन पैसा कैसे चुकवाओगे? समझ में सबको आता है कि नेपाल तुम्हारी इतनी वैल्यू कभी ना थी कि चीन तुम्हें हाथों हाथ इतनी इज्जत देकर साथ रखे। वो तो तुम पड़ोसी हमारे ठहरे। और कहते हैं ना भैया कि जब किसी पड़ोसी से दुश्मनी निभानी होती है तो दुश्मन का दुश्मन दोस्त हो जाता है। खैर, आइए, ये तस्वीरें हैं आपके सामने जिसमें आप देख रहे हैं, मतलब असल में हो ये रहा है कि नेपाल के अंदर या नेपाल के जो मंत्री लोग हैं उनको समझ नहीं आ रहा है कि इतनी इज्जत और वो भी हमको। भाई साहब आइए कुछ तस्वीरें दिखाते हैं आपको। ये तस्वीरें आपको, अच्छा ये तो जाना पहचाना चेहरा है, काफी बार दिखाई दे चुका है, वांग वी का चेहरा, उम्मीद है आपको ये याद होगा। चाइना ने हाल ही में नेपाल के अंदर वेरियस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने की बात करी है। क्यों कही है? क्योंकि आपको ये व्यक्ति दिख रहे हैं यहां पर, ये व्यक्ति कौन है? तो ये नेपाल के फॉरेन मिनिस्टर हैं जिनका नाम है नारायण खड़का। और ये नारायण खड़का जो है ये जाकर कर आ चुके हैं खटका। क्या खटका करके आ चुके हैं? वांग वी के साथ जाकर के हाथ मिलाकर आ गए हैं। बढ़िया से प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट साइन कर लिया है और साइन करके 11 मेंबर की टीम लेकर पहुंचे थे चाइना। बाकायदा एक तरह से इतनी इज्जत मिली है कि समझ नहीं आ रहा है कि इसको पचाएं कैसे। और भाई साहब ये दोनों एग्रीमेंट कर लिए हैं। क्या एग्रीमेंट कर लिए हैं कि हम आपके यहां पर पैसा इन्वेस्ट करेंगे, आप तो मस्त जिंदगी जीने की तैयारी करिए, 15 बिलियन रुपए का हम आपको असिस्टेंस देने जा रहे हैं। और चाइना ने असल में वांग वी के इन्वेस्टेशन, मतलब वांग वी जो है यहां के विदेश मंत्री, उन्होंने नेपाल के विदेश मंत्री को इनवाइट किया था। कहां पर किया था? क्विंगडाओ के अंदर, 10 अगस्त की बात है। और भाई साहब ये जाकर के लोन वोन लेकर आ गए हैं। अब करेंगे क्या साहब इस पैसे का? भाई साहब इस पैसे का ये कह रहे हैं कि हम आपके यहां पर व्यापार का विकास कर देंगे, आपके यहां कनेक्टिविटी का बढ़ावा कर देंगे, इन्वेस्टमेंट लेकर आएंगे, हेल्थ, टूरिज्म, पावर्टी एलिवेशन, गरीबी से उन्मूलन, agriculture, disaster management, education, culture, people to people exchange, इन सब पर पैसा खर्च करेंगे। आप चिंता मत करिए। नेपाल अचानक अचानक इतना कीमती कैसे हो गया?
समझ में यह नहीं आ रहा है कि चाइना को नेपाल से क्या चाहिए। अरे इतना तो जिसको ना कुछ समझ आए उसको भी समझ में आ जाएगा महाराज कि नेपाल तुमको कोई नहीं पूछ रहा है, पूछा जा रहा है इंडिया को, क्योंकि तुम्हारी बदौलत अभी तुम्हें पैसा दिया जा रहा है, फिर तुम्हारी बदौलत एंट्री हो जाएगी और उसके बाद में तुम काम केवल इतना होगे कि चाइना तुम्हारे घर में बैठ करके हमारे घर में झांकेगा। करते हैं कुछ लोग जो बराबरी नहीं कर पाते, दूसरों के कंधे पर बैठ करके छीछा लीदर करते हैं। तो भैया नेपाल तुम कुछ कर नहीं रहे हो, बराबरी ना कर पाने की स्थिति में इस प्रकार की हरकत कर रहे हो। और अक्सर इतिहास गवाह है इन सब चीजों का। तो चाइना ने एक सौ इक्यासी मिलियन डॉलर का लोन इनको अप्रूव किया है। और तो और भाई साहब इनको कहा है कि हम तुम्हें केमिकल फर्टिलाइजर भी देंगे। अब इनसे जरा पूछिए कि तुम इस फर्टिलाइजर का करोगे क्या और कितना दिमाग फर्टाइल बनाओगे। चाइना के कहने से तुम इंडिया के साथ चले आ रहे इतने साल पुराने रिश्तों को दांव पर रख दोगे, ये तुमसे उम्मीद ना थी। पर खैर कोई नहीं, तुम केमिकल फर्टिलाइजर लो लेकिन कुछ सीख लो। सीखने के लिए तुम्हारे सामने एक session हम साझा कर दें कि चीन ने ऐसे ही फर्टिलाइजर श्रीलंका को भी भेजे थे। बेटा श्रीलंका को भी पैसा दिया गया था, आज हम्बनटोटा गंवा बैठा है। चीन ने श्रीलंका को भी फर्टिलाइजर भेजे थे लेकिन उन फर्टिलाइजर में बैक्टीरिया भेज दिए थे। पर खैर कोई नहीं, तुम तो फर्टिलाइजर के साथ फर्टाइल हो जाओ। ये लो भैया, तुम्हारे पास में फर्टिलाइजर तो देंगे ही देंगे और साथ में एक वादा और दे रहे हैं, क्या? कि आप चिंता ना करें नेपाल वालों, तुम्हें मैं हिमालय में से छेद करके निकालूंगा, चीन में होकर ले जाऊंगा और जाकर तुम्हें पोर्ट पर जगह दूंगा। कौन से पोर्ट पर जगह दोगे साहब? साहब हम चीन के जितने मेजर पोर्ट हैं वहां पर नेपाल के लोग सामान परचेज करके ला सकेंगे। हाँ हाँ, नेपाल के अंदर तो गजब तरीके का इन्वेस्टमेंट आ रहा है, बहुत ज्यादा ट्रेड हो रहा है। लैंडलॉक नेपाल को जो इंडिया से सामान नहीं मिल रहा है, बांग्लादेश से सामान नहीं मिल रहा है, अब वो चाइना पहुंचाएगा। खैर कोई नहीं जी, जब देश के अंदर भ्रष्टाचार हावी हो जाता है तो देश के मूल्यों को इसी प्रकार से किनारे रख दिया जाता है। किसी को देश के विकास से कोई मतलब नहीं होता। देखिए देश के अंदर जितना भी, जितने भी लेवल का भ्रष्टाचार होता है, लेकिन जब आप अपने राष्ट्र हितों के साथ कॉम्प्रोमाइज करने लगे, मेरे वीडियोस को बहुत सारे नेपाली मित्र भी देखते हैं, मुझे मालूम है मेरे वीडियोस की रीच नेपाल में भी है। आप इस बात को दुश्मनी के रूप में ना लें, आप केवल इतना समझें कि आपकी असल वैल्यू क्या है, क्यों नेपाल के साथ चीन का इस प्रकार के साथ दोस्ताना व्यवहार हो रहा है। क्या आपके यहां बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं जिन्हें लेने के लिए चीन आ रहा है, या आपके पास रिसोर्स के नाम पर इंडिया है, ये समझें। और जब आप इंडिया के लिए ये सब काम करने वाले हैं तो ये भी समझें कि आपके देश में किसी एक देश की सेंधमारी के लिए वहां की राजनीतिक पार्टियों ने अपनी इंटरनल सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज किया है, क्योंकि असल में वैल्यू आपकी नहीं हो रही है, आपके माध्यम से किसी और की टोह लेने के लिए ये सारे काम किए जा रहे हैं। खैर, समझदार काफी हैं, सारे राजनेता काफी समझदार होते हैं, आप भी काफी समझदार होंगे ये मैं उम्मीद करता हूं। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि स्टेट काउंसलर ने अनाउंस किया है कि हम 15 बिलियन, अच्छा चाइनीज करेंसी के अंदर हम बात करें तो 800 मिलियन रेन मिम्बी जो है यहां पर जो चाइना की करेंसी है वो यहां पर उपलब्ध कराई जाएगी। आने वाला समय बताएगा कि चाइना के साथ रिश्ते किस प्रकार से होंगे नेपाल के, लेकिन फिलहाल के लिए यह समझ लीजिए कि इन्हें काफी सारे सपने दिखाए गए हैं। और ये सपने क्या हैं? सपने हैं कि ये हम रसुवा, ये कोई जगह है खैरुंगदांग टाटा पानी जागू जांगुम पोर्ट करके जो रास्ता है, बोले इस रास्ते को खोला जाएगा। अच्छा, अब मैं जब ये बातें बोलता हूं अपने कुछ नेपाली मित्रों से, जब मैं इन बारे में चर्चा करूंगा तो वो एक ही लाइन में कहेंगे कि अगर ऐसा ही था तो फिर इंडिया ने हमारे रास्ते क्यों बंद किए। मतलब ये वो वाली बातें हैं। आपको पता होना चाहिए साथियों कि नेपाल के अंदर पहाड़ी क्षेत्र और तराई रीजन में रहने वाले लोग आपस में अपने हितों को लेकर लड़ते रहते हैं। नेपाल की जो सरकार है, जो मेजॉरिटी में माओवादी सरकार है, वो सरकार प्रभावित है पहाड़ी लोगों से, और जो तराई रीजन में रहने वाले नेपाली लोग हैं वो असल में भारत के मूल्यों से और भारत की नीतियों से प्रभावित हैं। होता क्या है कि जो तराई रीजन के लोग हैं उनको पहाड़ी क्षेत्रों में रहने वाले लोग पसंद नहीं करते हैं, या यूं कहिए कि सरकार में ज्यादा प्रेजेंटेशन नहीं देते हैं। ऐसी स्थिति के अंदर जो पहाड़ी क्षेत्र है वो तराई रीजन से अपनी दुश्मनी निकालने के लिए, बिल्कुल ऐसे समझिए कि सरकार के अंदर ही दो पक्ष बट गए। तराई रीजन का ज्यादा बड़ा प्रतिनिधित्व नहीं है क्योंकि रिजर्वेशन इन्होंने संविधान में ही हटा रखा है। तराई रीजन को प्राथमिकता ही नहीं है, पहाड़ी रीजन को ही प्राथमिकता दे रखी है। ऐसी स्थिति में पहाड़ी जो लोग हैं वो अपने आप को तराई का विरोधी करते करते भारत विरोधी कर लिए, और भारत विरोधी करते करते वो चाइना की गोदी में स्वतः ही जाकर बैठ गए। यानी इसे सेल्फ गोल की उपाधि दी जा सकती है जो इन्होंने करी। अब हुआ क्या कि जब मोदी गवर्नमेंट इंडिया में आई थी उस समय तराई लोगों ने नेपाल की सरकार से अपने हितों की मांग करी कि साहब हमको भी इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए नेपाल की सरकार में, लेकिन तराई लोगों की इस मांग को नेपाल की तत्कालीन सरकार ने दबाव में दबा दिया। ऐसी स्थिति में तराई लोगों ने अपना गुस्सा निकालने के लिए इंडिया के रास्ते जो ट्रक जाया करते थे पहाड़ों पर तराई रीजन से होते हुए उनको रोक दिया। जिनको तराई रीजन नहीं समझ में आ रहा है उनको मैं बताऊं कि हिमालय यूं समझ लीजिए एक पर्वत है, तो पर्वत के नीचे का जो सतह वाला हिस्सा होता है ना उसे तराई रीजन कह दीजिए। ऐसे ही नेपाल के केस में जो इंडिया के साथ वाले बिहार और उत्तर प्रदेश के साथ लगने वाले क्षेत्र हैं वो तराई रीजन क्षेत्र हैं, उनमें बड़ी मात्रा में इंडियन कल्चर को फॉलो करने वाले लोग रहते हैं। इवन बिहार और इसके अंदर तो ये हाल है, यूपी के अंदर तो कि लोग जो हैं वो बॉर्डर क्रॉस करके नेपाल मतलब चले जाते हैं। उनकी राखी रक्षाबंधन के दिन भी बहुत सारे भाई बहन जो हैं सिंपल ऐसे ही मतलब बिना किसी वीजा पासपोर्ट के इधर से उधर राखी बांधने पहुंच गए होंगे, ठीक है। अच्छा एनीवे, तो अब हुआ ये कि जो पहाड़ी सरकार है उसको ये लगता है कि तराई लोगों को समर्थन भारत सरकार देती है। भारत सरकार के चलते ही तराई पीपल्स ने जो रास्ता जमीन से निकल करके पहाड़ों तक जाता था, ट्रकों को लेकर के, गैस को लेकर के, पेट्रोल डीजल को लेकर के, सामान जरूरी लेकर के, उन्हें भारत की शह पर ही तराई लोगों ने होल्ड कर दिया। बस उस दिन से नेपाल भारत का विरोधी हो गया। नेपाल को लगता है कि भारत ने शह देकर उनके आंतरिक मसलों में इंटरफेयर किया और उसकी वजह से अब वो अल्टरनेट रास्ते तलाश रहा है और इसी का फायदा उठाया चीन ने। चीन ने इसी का फायदा उठाते हुए नेपाल को यह समझाने का प्रयास किया, यानी कि वहां की जो पहाड़ी सरकार है उसको यह समझाने का प्रयास किया कि विचार करो कल को इंडिया तुम्हें भूखा मार सकता है। भूखा मार सकता है मतलब तुम्हारे क्षेत्र में आने के जो रास्ते हैं उन्हें बंद कर सकता है, क्योंकि नेपाल पूरी तरह से जिस रास्ते से कनेक्टेड था वो इंडिया से होकर ही निकलता था। तो बोले तुम्हें कल को ऐसा कर दिया तो तुम्हारे पास अल्टरनेटिव रास्ते होने चाहिए। लेकिन अल्टरनेटिव रास्तों में पहाड़ों के विपरीत खड़ा था हिमालय, हिमालय के अपोजिट साइड में था चाइना। ऐसी स्थिति में चाइना इस चीज को पैसे के बल पर करने में कामयाब हुआ। किस चीज को लेकर कि साहब तुम एक काम करो कि हम पहाड़ों के बीच में से होकर टनल्स के माध्यम से तुम्हें पुल बना करके रास्ते देंगे, तुम उन रास्तों से होकर के चीन के रास्ते अपना सामान ले जाने की कोशिश करो। अब आप सोचो कि चाइना के साथ में नेपाल का जो ये रिश्ता बनने जा रहा है, जिसमें पूरा हिमालय के अंदर से रास्ते निकाल करके उसे ले जाने की बातें चल रही हैं, असल में कहा तो ये जा रहा है कि तुम्हारे पास माल पहुंचाएंगे, लेकिन इसका रिवर्स ये है कि इसकी एवज में चीन नेपाल से क्या कुछ मांग लेगा, आप विचार करिए, क्योंकि नेपाल इस कर्ज को चुका नहीं पाएगा। फ्री में चीन कुछ भी नहीं करता है, किसी के लिए नहीं करता है। ये आप दुनिया के कई देशों से सुन चुके हैं, पाकिस्तान देख लीजिए, श्रीलंका देख लीजिए, बांग्लादेश देख लीजिए, सब कहते कहते थक चुके हैं। अब अब नेपाल अगर ऐसा कुछ करता है तो इसकी एवज में नेपाल उसको ऑफर क्या करेगा जब उसका कर्जा नहीं चुका पाएगा? तो ऑफर करेगा कि आप हमारे यहां पर अपनी सेना को बैठने दीजिए, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम्बनटोटा में श्रीलंका ने चाइनीज को बैठने दिया। तो साथियों यहां पर क्या उम्मीद की जा सकती है कि ये जो ट्रांस हिमालय नेटवर्क बनने की बात हो रही है ना, चाइना नेपाल जिसको बनाने के लिए एग्री हुए हैं, तो मेरे प्यारे साथियों China Nepal agree on building a trans Himalayan network, इस नेटवर्क को बनाने की जो बात हुई है ना, जिसमें मल्टी डायमेंशनल कनेक्टिविटी की बात हो रही है, यह भविष्य के लिए चाइना के साथ साथ नेपाल के संबंध तो सुधारेगा, लेकिन कॉम्प्रोमाइज में बहुत सी चीजें कॉम्प्रोमाइज कर देगा, या यूं मानिए कि यह भारत के लिए काफी नुकसानदायक होगा, क्योंकि चाइना से निकल करके जो ये रास्ते हैं, आप देखिए ये काठमांडू को रेड और रेल और उससे जोड़ना चाह रहे हैं, ये सीधा रास्ता नहीं है, बहुत बड़ी बड़ी एवरेस्ट जैसी ऊंचाइयों से होकर रास्ता निकालने की बात कर रहे हैं। आप देखिए पोखरा और लुम्बिनी यानी बिल्कुल इंडियन बॉर्डर तक ये रेल और सड़क मार्ग लेकर आ रहे हैं। इनडायरेक्टली समझ लीजिए, इन्हें लुम्बिनी से मतलब नहीं है, इन्हें मतलब है इंडिया से, नेपाल के माध्यम से होकर इंडिया पहुंचने तक का जो रास्ता है उससे मतलब है। खैर अब जो भी है जैसा होगा वो होकर रहेगा। इंडिया इन चीजों के लिए साइकोलॉजिकली प्रिपेयर है। नेपाल के सिटीजन्स ने हालांकि इस बात का विरोध किया है कि चाइना एनक्रोचमेंट कर रहा है। फिर अगेन वही वाली बात कि नेपाल में कौन लोग विरोध कर रहे हैं ये बहुत ज्यादा मैटर करता है। फिलहाल के लिए हर देश को अपना भला सोचने का अधिकार है। नेपाल अपना सोच रहा है, लेकिन इंडिया भी जब अपना सोचेगा तो नेपालियों को दुख नहीं होना चाहिए। उम्मीद है कि आपको यह जानकारी समझ में आ रही हो, और अगर आ रही हो तो session को शेयर करने का कष्ट जरूर करना, सभी साथियों को लाइव आने का इन्विटेशन जरूर भेजना। session में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना। हाँ जी, कमेंट बॉक्स में बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं। एक बालक बता रहा है कि सर, गोलू कुमार सिंह लिख रहे हैं, सर मेरे गांव का बहुत शादी हुआ है नेपाल में। गोलू हमें मालूम है, हमारे भी बहुत सारे जानने वाले बताते हैं कि साहब हम आपकी क्लास नेपाल बॉर्डर में जाके देख लेते हैं इंटरनेट पकड़ करके। ठीक है गोलू कुमार सिंह, हम कन्विंस हैं इस बात से। अच्छा, एक है एएससी फ्रेंड जोन, उनका त्रिपुरा में है रहने वाले हैं और उनका आज जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं। सर भारत लोन क्यों नहीं देता? मृत्युंजय कुमार, क्या जरूरत है बेटा, अगर बार्गेनिंग करके रिश्ते बनाने पड़े, यही वाली बात है ना। आप अपनी दोस्ती में भी ये चीज याद रखिएगा, अगर आपका कोई मित्र है और आपको केवल इसलिए कि तुम हमसे दोस्ती रखो नहीं हम तुम्हारे दुश्मन से हाथ मिला लेंगे, तो उसको पहले ही दिन लतिया दो कि जाओ तुम बेटा उसी के साथ मरो, क्योंकि तुम्हें चाहिए क्या वो हम नहीं दे पा रहे हैं। ठीक है, तो ऐसी दोस्ती का क्या ही मतलब है। सर इंडिया को भी वियतनाम में सैन्य अड्डा ले लेना चाहिए, एस ड्रीम। टेक्निकली आप सही कह रहे हैं, भारत इस मायने में काफी सारे कदम आगे बढ़ा रहा है, अपनी बहुत सारी मसाइल वगैरह उसको ऑफर करने की बातें चल रही हैं। हाँ, इसके साथ साथ I ask question, Elon Musk भैया क्वेश्चन लिखिए, आई आस्क क्वेश्चंस क्या है? मेरा नहीं नेपाल का है, मेरा मेरा भाभी नेपाल का है। वाह भाई वाह। सर एक वीडियो फ्री की रेवड़ी के बारे में भी होना चाहिए, बहुत बार कर लिया है भाई हमने, है ना, इसको बहुत बार फ्री की रेवड़ी के ऊपर कर लिया है। फ्री की रेवड़ी पर आज एक चीज और सुनाएंगे आपको, क्योंकि अरविंद केजरीवाल की पार्टी ने यह दावा कर दिया कि ऋषि सुनक जो हैं वो हमारी बातों से प्रभावित हो गए। खैर बताएंगे हम आपको आगे चल करके। चरण दत्त पूछ रहे हैं सर एक बार UPSC का सिलेबस के बारे में बताएं। चरण, समय निकालकर कल शाम को 6 बजे अनअकैडमी के सॉफ्टवेयर पर पहुंच जाइएगा, वहां पर एक फ्री session है UPSC के टॉपर के साथ, जहां पर आपके इन्हीं सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। सर इंडिया नेपाल को क्यों मना नहीं कर सकता कि मत बनना बनाने दो? मोहित दौरबी, बेटा मना करने का अर्थ है कुछ और एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर करवाना। इस दबाव की राजनीति को रहने दो, जब उनके खुद के दिन खराब होंगे तब वो खुद समेटेंगे। बार बार समेटने की आवश्यकता हर चीज की नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो चलिए शुरू करें अगले सवाल को। उम्मीद है यहां तक की जानकारी सभी को समझ में आ गई होगी। अगली जानकारी की तरफ चलते हैं। हाँ जी, अगले बढ़ते हैं अगली न्यूज की तरफ। न्यूज क्या है अब वो आप देखिए साथियों। इन दिनों तालिबान में कुछ ना कुछ नया हो रहा है। अच्छा एक बात बताइए, कुछ दिनों पहले मैंने आपको बताया था ओसामा बिन लादेन का डॉक्टर जो कि इस समय अलकायदा का चीफ था वो मारा गया था। कमेंट बॉक्स में बताइए क्या नाम था उसका। जब तक आप नाम बताएंगे तब तक मैं कुछ और आपके बात बताता हूं, याद आ जाएगा होपफुली। हम्म आगे बढ़ते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, हाल ही में क्या हुआ है, जिस प्रकार से आपने हाल ही में, मैं कमेंट का इंतजार कर रहा हूं, अभी तक तो कोई आया नहीं है। मैंने आपसे कहा था कि अलकायदा का चीफ तालिबान के अंदर यानी अफगानिस्तान के अंदर अमेरिकी गोलीबारी में मारा गया था। लेकिन आपको पता है तालिबान की सरकार में एक तरफ तो अलकायदा का चीफ मारा गया अल जवाहिरी, बहुत बढ़िया, याद रखना इन नामों को, है ना, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपके साथ कोट करके पूछे जा सकते हैं मैच दी कॉलम्स के अंदर, क्योंकि पेपर में आतंकवाद भी है आपके, तो मैच दी कॉलम में पूछा जा सकता है ये आतंकी कहां से संबंध रखता है, इसलिए कह रहा हूं। तो अल जवाहिरी की मौत आपने सुनी। अल जवाहिरी जो था वो अलकायदा का चीफ था, लेकिन आपको पता है तालिबान की सरकार में हक्कानी नेटवर्क्स का बहुत बड़ा योगदान है। हक्कानी नेटवर्क्स, इसका नाम आपने पहले भी सुना होगा। तालिबान की जो आज वर्तमान सरकार बनी है, इस वर्तमान सरकार में हक्कानी नेटवर्क सरकार दिलवाने में बहुत बड़ा योगदान रखता है। इन हक्कानी नेटवर्क का जो सबसे शैतान आदमी है, जिसके ऊपर अमेरिका ने आज भी करोड़ों रुपए का इनाम रखा हुआ है, वो यहां का इंटीरियर मिनिस्टर है। कहां का? तालिबान का। उसका गुरु रहीमुल्लाह हक्कानी, उसकी मौत हो गई है। मतलब एक तरह से यह समझिए कि हक्कानी नेटवर्क को ज्ञान देने वाला जो व्यक्ति था ना, जिस प्रकार से ओसामा बिन लादेन को जवाहिरी ज्ञान दिया करता था, उसकी मौत हो गई थी अमेरिकी हमले में। ठीक उसी प्रकार से इस समय तालिबान के विचारकों में, क्लर्जी ग्रुप में, बुद्धिजीवियों में शामिल था रहीमुल्लाह हक्कानी, उसकी भी मौत हो गई है। मौत अमेरिका ने नहीं की है लेकिन, और जब अमेरिका ने नहीं की है तो यह सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता है, फिर कौन था गुरुजी? तो आपको आज के session में वही जानना है। इसको मारने के लिए आईसिस जिम्मेदार था। और आईसिस वो वाला आईसिस नहीं, Islamic State of Iraq and Syria वाला। तो बोले फिर, बोले ये वाला जो आईसिस है ये आईसिस खोरासान प्रोविंस वाला है। वही खोरासान प्रोविंस जो कि पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर पर अपना अलग देश के डिमांड करता है। ये वही आईसिस है जिसने ऑलरेडी बहुत सारे हमले किए, जिनमें से काबुल के अंदर एक गुरुद्वारे पर हमला भी शामिल था। ये वही आईसिस है जो कि तालिबान के अंदर हक्कानी नेटवर्क को पसंद नहीं करता है। ये कहता है कि आतंकी सरकार बनाकर चल रहे हैं, लेकिन ये उतने ज्यादा इस्लामिक मूल्यों का पालन नहीं करते जितना हम करते हैं। मतलब ये हुआ कि आज हमारा तार कुछ ज्यादा गिर रहा है। टोटके की बात करें तो कहा जाता है कि ऐसी चीजें पेपर में आ जाती हैं जब सर का पेन छूटे, माइक गिरे, लेकिन हम कह रहे हैं कि हम कुछ ज्यादा ही तार पर पैर रख दे रहे हैं, हमें ऐसा लग रहा है। तो मजे ले लिया है भाई, थोड़ा वेट करिए। हाँ जी <laughs> चार बार तो गिर गया है भाई। तो हम कहना क्या चाह रहे हैं, दोबारा से सुन लीजिएगा। तो हम कहना यह चाह रहे हैं कि तालिबान के अंदर जो हक्कानी की सरकार चल रही है ना, उसको लेकर के कहना क्या था आईसिस का कि हक्कानी वाले थोड़े लिबरल प्रकार के हो गए हैं। अब आप सुनिए, देखिए, आप में से बहुत सारे लोग तरह तरह के कपड़े पहनने का शौक रखते होंगे। शौक से मतलब है किसी को जीन्स पहनना अच्छा लगता होगा, किसी को कुर्ता पहनना अच्छा लगता होगा, किसी को शॉर्ट्स पहनना अच्छा लगता होगा, मेरी तरह जो पूरे टाइम कच्छे में घूमता हूँ। लेकिन मुद्दा यह है कि सबके अपने अपने कपड़े हैं। लेकिन कभी आपने पूछा कि सबसे सही ड्रेस कौन सी होती है? सबसे सही से मतलब जिसके अंदर ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, वो है फॉर्मल ड्रेस जो आप इंटरव्यू के दौरान पहन के जाते हैं। फिक्स प्रकार के दो तीन कलर हैं, दो तीन प्रकार के ट्राउजर्स हैं, उनको पहन के आप पहुंच जाते हैं। फॉर्मल्स में कोई होड़ नहीं है। लेकिन आतंकवाद में होड़ है। आतंकवाद में होड़ से कैसे मतलब है? जैसे तालिबान कहा करता था कि हमें अफगानिस्तान की सरकार इसलिए पसंद नहीं है क्योंकि अफगानिस्तान की सरकार थोड़ी अमेरिकी विचारों से मिली हुई है। अमेरिकी विचारों से मिली हुई है मतलब पढ़ाई लिखाई की बातें करती है, देश के विकास की बातें करती है, इस्लाम के समर्थन में कम बातें करती है। ऐसी स्थिति में तालिबान आया, अफगानिस्तान की सरकार को भगाकर तालिबान ने कब्जा किया। तालिबान अपनी सरकार लेकर के आया और कहा कि हाँ साहब, अब हम सरकार बनाएंगे और अपने तरीके से कानून बनाएंगे, बिल्कुल हम लोग शरिया के कानून पर सरकार चलाएंगे। ठीक है साहब। तालिबान के अंदर ये जो रहमा रहीमुल्लाह हक्कानी है ना, ये बेचारा थोड़ा लिबरल प्रकार का बनने की कोशिश कर रहा था इन दिनों। कैसे? आपसे बहुत सारे लोगों ने जितना ज्यादा इनको ट्रोल किया ना, वायरल किया ना कर करके, क्या कि अफगानिस्तान के अंदर तालिबान का शासन महिलाओं का शिक्षा का विरोधी रहेगा। ये बेचारा सेंटी हो गया इन बातों को सुन के। इसने कहा नहीं यार, ऐसा नहीं है यार, अब तो हमारी सरकार आ गई, अब हम महिलाओं की शिक्षा का बढ़ावा देंगे, मतलब तालिबान की इमेज को सुधारेंगे। ये कौन बोला? रहीमुल्लाह हक्कानी। था कौन? ये हक्कानी नेटवर्क का एक तरह से समझ लीजिए ब्रेन, मतलब गुरु था, यूं समझ लीजिए ब्रेन से क्या निकालें, गुरु था इनका, हक्कानियों का। तो ऐसी स्थिति में यह क्या ज्ञान दे दिया कि भाई तालिबान के शासन में महिलाओं की शिक्षा भी होनी चाहिए। सुनने में आपको अटपटा जरूर लगेगा। ये जनाब इस प्रकार का ज्ञान दिए कि भाई साहब आईसिस खुरासान प्रोविंस वालों ने कहा ये देख लीजिए, हमने पहले ही कहा था, ये जैसे ही सत्ता पाए हैं थोड़े बुद्धिजीवी हो गए हैं, हम ज्यादा बड़े वाले कट्टरपंथी हैं और जब हम ज्यादा बड़े कट्टरपंथी हैं तो कम कट्टरपंथियों को हम खत्म कर देंगे। तो भाई साहब उन्होंने एक मतलब दिव्यांग व्यक्ति को भेजकर, किसने? आईसिस वालों ने दिव्यांग व्यक्ति को भेजकर, बोले आपको कैसे पता कि दिव्यांग व्यक्ति ही आया था? भाई साहब मदरसे के अंदर थे रहीमुल्लाह हक्कानी। रहीमुल्लाह हक्कानी जिनके ऊपर ऑलरेडी पहले भी कई बार हमले हो लिए, काफी सारी हत्याओं के जिम्मेदार हैं, क्योंकि जो भी सरकार में बैठा है वो आतंकी है। लेकिन उस आतंकियों में भी रहीमुल्लाह हक्कानी आतंकियों के गुरु थे और अपनी जो है मस्जिद के अंदर जो नमाज का काम है वो कर रहे थे। उसी दौरान आईसिस खुरासान प्रोविंस की तरफ से एक आतंकी आता है और वो आतंकी क्या करता है कि जो आर्टिफिशियल पैर लगा होता है ना, आर्टिफिशियल पैर से मतलब पहले से ही उसका टांग कटा हुआ था, अपने आर्टिफिशियल पैर के अंदर वो गोला बारूद भर के लाया और गोला बारूद भर करके इनके नजदीक जाकर फट गया और फट करके इनको लपेट लिया। यानी कि इनकी मृत्यु के पीछे रहीमुल्लाह हक्कानी जो मारे गए हैं, इनके पीछे कोई इन जैसा ही दिमागधारी रहा होगा जिसने जिम्मेदारी ली कि हमने मार दिया है। तो आप इधर देख सकते हैं, prominent Taliban scholar killed in Kabul attack. इसको स्कॉलर क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि यह माना जाता था कि यह थोड़ा बुद्धिजीवी किस्म का प्राणी था। मतलब एक प्रकार से वर्तमान में जो अफगानिस्तान की सरकार है उस अफगानिस्तान की सरकार में इसकी वैल्यू थोड़ी ठीक ठाक थी, यह मान करके कि यह उनका थिंक टैंक था। थिंक टैंक से मतलब दिमाग देने वाला व्यक्ति था, ठीक है ना। इस थिंक टैंक को उड़ा दिया गया है रहीमुल्लाह अफगानी को। Bomb hidden in artificial leg, एक नकली टांग के अंदर छुपाकर लाए गए बॉम्ब से इसको उड़ा दिया गया है। यह न्यूज है साहब। तो रहीमुल्लाह हक्कानी मारा गया। तो यह था साहब रहीमुल्लाह हक्कानी, जिसकी कहानी मैंने आपको सारी की सारी बता दी। आप इधर देख सकते हैं इनके द्वारा इसको मारा गया है क्योंकि ये एडवोकेट था अफगान वुमन एजुकेशन का, यानी कि अफगानिस्तान की महिलाएं पढ़ेंगी लिखेंगी, लेकिन साहब पढ़ने लिखने की जो मतलब वकालत करने वाला व्यक्ति था उसको निपटा दिया गया है। ये न्यूज आज की ही है, आप यहां पर देख रहे हैं, ठीक है साहब। तो he is one of the highest profile to have been killed in the country since Taliban return to the power. अब आप इससे एक चीज का अंदाजा और लगाइए। देखिए क्या था, जब अमेरिका का शासन था, या यूं कहिए कि अमेरिका के द्वारा बनाई गई सरकार का अफगानिस्तान में शासन था, तो उस समय तालिबान आए दिन बम धमाके करता था और जितने जगह मौके मिलता था वहां पर उसको नीचा दिखाने का कोशिश करता था। लेकिन लेकिन साहब तालिबान जब से शासन में आया है उसकी प्रेजेंस में दो बड़े कांड हो गए। कौन कौन से कांड हो गए? पहला कांड जो मैंने आपको पहले बताया, जवाहिरी वाला, जवाहिरी की मौत अफगानिस्तान के भीतर हो गई, और दूसरा इस हक्कानी का। यह समझ लीजिए कि तालिबान के शासन में आने के बाद से लेकर अब तक इससे बड़े नेता नहीं मारे गए। लेकिन इससे एक नई बात समझ में आती है और वो ये है कि आईसिस और तालिबान आपस में लड़ने वाले हैं और अगर ऐसा होता है तो फिर से अस्थिरता आने वाली है। ठीक है, तो आपके सामने ये सारी चीज मैंने आपको बता दी। तालिबान के हवाले से इस बारे में जानकारी दे दी गई, वो मैंने आपको ये बता दिया। ये तस्वीरें रही। आपको मैंने पहले भी बताया था कि यही वो आईसिस था जिसने गुरुद्वारा पर जब अटैक हुआ था, आपको मालूम होगा अभी कुछ दिनों पहले काबुल के अंदर एक गुरुद्वारे पर हमले हुए थे, हमला हुआ था।
और उस हमले के पीछे जो लोग जिम्मेदार थे उन्होंने ये कहा था कि इंडिया के अंदर जो नुपुर शर्मा वाला एपिसोड चल रहा था उसका बदला लेने के लिए हमने सिखों को अपना हमले वो बनाया, टारगेट बनाया है। आपको याद होगा मैंने ये न्यूज़ पढ़ाई है, मेरी न्यूज़ की कटिंग है, ये मैंने आपको पढ़ाई है, महीने भर पहले की न्यूज़ है, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको थोड़ा सा हक्कानी नेटवर्क का अफगानिस्तान की सरकार में क्या रोल है वो दिखा देता हूं। इधर देखिए, तालिबान की सरकार में अभी जो है वो आमिर अल मुल मिनिन करके है, जिसका नाम है अखुनजदा। ये इस समय इनका सबसे प्रमुख लीडर है। किसका? तालिबान की सरकार का। उनकी अन्य जो सरकार है उनके अंदर जो लोग हैं उनमें से प्राइम मिनिस्टर है Mullah Hasan Akhund, deputy prime minister है गनी बरादर, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है अब्दुल सलाम हनाफी। ये सेकंड लेवल के लोग हैं। जो थर्ड लेवल पर आने वाले, मंत्री पदों पर आने वाले लोग हैं, उनमें से है सिराजुद्दीन हक्कानी। ये जो सिराजुद्दीन हक्कानी है ना, इसके ऊपर मिलियंस ऑफ डॉलर का इनाम घोषित है। हक्कानी जो है ना, जब अमेरिका अफगानिस्तान में हुआ करता था तब यह हक्कानी नेटवर्क पाकिस्तान में रहकर अमेरिका पर गोले बरसाया करता था। ये वो आदमी है, ठीक है ना। तो एक प्रकार से ये जो तस्वीरें हैं जो ये दर्शाती हैं कि आत्मघाती बम के अंदर रहीमुल्लाह हक्कानी मारा गया। रहीमुल्लाह हक्कानी इसी सिराजुद्दीन हक्कानी का ये समझ लीजिए कि थिंक टैंक था जो इसको सारा ज्ञान दिया करता था। ज्ञान के खजाने को ही निपटा दिया गया है इस लड़ाई के अंदर, ठीक है ना। इनके ऊपर इससे पहले भी दो बार हमले हुए थे, 2013 में और 2020 में। उन दोनों हमलों के अंदर ये बच गए थे। हक्कानी नेटवर्क के सरगना सिराजुद्दीन का, जो मैंने आपको अभी बताया, ये जो सिराजुद्दीन हक्कानी है उसका गुरु था ये, ठीक है ना। तो एक प्रकार से नॉलेज का जो सोर्स था ना, उसी को टपका दिया गया है आज के अंदर। ये सबसे बड़ी न्यूज है। ये अफगानिस्तान के अंदर तालिबान गवर्नमेंट का समर्थक था। ये प्रोमिनेंट क्रिटिक था जिहादी militant group Islamic State Khorasan province का। ये खोरसान प्रोविंस का विरोध करता था, आइसान क्रॉसिंस का, तो उसको निपटा दिया गया उन्हीं के द्वारा। इसको तालिबान की आइडियोलॉजिकल बैक, जो इनकी जो सोच है ना, उसका थिंक टैंक माना जाता था। ये तालिबान की जो वॉर थी अगेंस्ट आईसिस के, उसको प्रूव करता था रिलीजियस रिलीजियस आधार पर। इनकी लड़ाई का केवल एक ही आधार है और वो आधार ये है, हम में से ज्यादा कट्टरपंथी कौन, या फिर कौन हमको, कौन ज्यादा इस्लाम को मानता है, इस बात को लेकर लड़ाई हो रही थी। आप सोचिए कि तालिबान यही कहकर के तो आया था कि हम ज्यादा कट्टरपंथी हैं, हम ज्यादा इस्लाम को मानने वाले हैं, लेकिन आईसिस के कहता है हम तुमसे भी ज्यादा मानने वाले हैं। आप सोचो कि ये आईसिस के जो है ना, इसका जन्म ही 2015 में हुआ है। मतलब तालिबान कब से लड़ाइयां लड़ रहा है, लेकिन आईसिस के कहता है कि तुमने आजकल ना थोड़ा परिवर्तन सा आ गया है, तुम उतने वाले कट्टर नहीं बचे, हम और थोड़ा ज्यादा वाले कट्टर बनेंगे तो आईसिस के बनेंगे, ठीक है। तो ये हमने आपको बता दिया। अब ये सिराजुद्दीन हक्कानी कौन है ये भी मैं आपको बता दूं।
क्या सिराजुद्दीन हक्कानी पैदा होते ही आतंकी बन गया था क्या? नहीं। इसका जो बाप था ना, उसका नाम था जलालुद्दीन हक्कानी। वो जलालुद्दीन हक्कानी हक्कानी नेटवर्क को स्थापित करने वाला व्यक्ति था। उसी का बेटा था जलालुद्दीन हक्कानी का कौन? सिराजुद्दीन हक्कानी, जो कि इस समय हक्कानी नेटवर्क का चीफ है। यानी यह समझिए कि हक्कानी नेटवर्क या आतंकी समूह को संस्थापित करने वाला व्यक्ति जलालुद्दीन हक्कानी, उसका बेटा है सिराजुद्दीन हक्कानी। बाप पहले मर गया तो जो सिराजुद्दीन हक्कानी बचा, इसको ज्ञान देने वाला रहीमुल्लाह हक्कानी। रहीमुल्लाह हक्कानी को अभी निपटा दिया आईसिस के वालों ने, ठीक है ना। अब इसके जो बेटे हैं जलालुद्दीन हक्कानी का एक और है, उसका नाम है बदरुद्दीन हक्कानी। वो हक्कानी का ऑपरेशनल कमांडर है, वो सीनियर कमांडर है, नॉर्थ वजीरिस्तान पाकिस्तान में ही बैठकर काम करता है। अब मैं एक जानकारी और देता हूं, ये जो हक्कानी नेटवर्क है इसके बारे में कहा जाता है कि इसे पाकिस्तान की जो खुफिया एजेंसी है आईएसआई, वही इसको सारे काम करने की ट्रेनिंग दिया करती थी। या यूं समझिए कि इसकी जितनी भी आर्मी की ट्रेनिंग हुई है ना, वो पूरी आईएसआई पाकिस्तान के द्वारा, खुफिया एजेंसी के द्वारा दी गई है। 2013 में इसके काफिले पर हमला हुआ था, तब भी बच गया था। 2020 में भी हमला हुआ था, ये तब भी बच गया था। ये सारी बातें मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है ना। तो यहां पर ये जो सारी जानकारियां जो मैंने निकल करके आई हैं वो मैंने आपको बताने का काम कर दिया है। तो एक प्रकार से यूं समझ लीजिए कि रहीमुल्लाह जो है वो आईसिस के खिलाफ काफी ज्यादा प्रवोक, मतलब एक तरह से विरोधी था काफी बड़ा, तो इसको मार दिया गया। अब ठीक है, इसके अंदर तो क्या ही बताने की आवश्यकता है। मैंने केवल आपको यह बताने का प्रयास यहां पर कर दिया है कि इस व्यक्ति को क्यों मारा गया। बीबीसी के रिपोर्ट में इस बारे में बताया गया है कि यह सपोर्टर था वुमेन एजुकेशन का, और इस वजह से आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस आ गए थे आईसिस के और इनके बीच में, ठीक है ना। फिलहाल के लिए उम्मीद है कि आपको इतनी जानकारी पर्याप्त होगी। खुद अफगानिस्तान सरकार ने इस बात को स्वीकार कर लिया है कि हाँ साहब, हमारे साथ में ऐसा हो चुका है, ठीक है। चलिए जल्दी से session को अपने सभी साथियों के साथ शेयर करते चलिए और ज्ञान को प्राप्त करते चलिए। हाँ जी, एक विद्यार्थी पूछ रहे हैं कि आ, एक ये क्या लिख रहा है, सलमान को चाकू से गोद दिया गया है। अब ये कौन सा सलमान है भाई? ये लोग जो है ना कुछ भी यहां पर आकर के लिख देते हैं, ऐसे कोई भी फेक न्यूज ना फैलाएं। कुछ भी ऐसी न्यूज नहीं है, ये फर्जी न्यूज कृपया करके कमेंट बॉक्स के अंदर ना फैलाएं। टेक्निकल टीम अगर भैया जग रहे हो तुम, हालांकि अब तक झपकी ले रहे होगे, थोड़ा बहुत कमेंट वगैरह पे भी ध्यान दे लिया करो। हैं ये क्या फालतू के बकवास के कमेंट चल रहे हैं, कमेंट बॉक्स को देखिए जरा।
लक्ष्य द्विवेदी सर ये किस लेवल की लड़ाई लड़ रहे हैं? हाँ यार ये बहुत ही अजीब लेवल की लड़ाई लड़ रहे हैं बेटा। rna रोज होगा अनटिल अनलेस मेरे पास में कोई और दिक्कत ना हो। हाँ सलमान रश्दी, सलमान से भैया सलमान रश्दी है, हाँ बिल्कुल सलमान रश्दी की न्यूज़ मेरे पास आ चुकी है, उसके बारे में हम session कर लेंगे, ठीक है। हम सलमान से सलमान खान पकड़ लिए, सलमान रश्दी तो हम पहले ही सुन लिए थे, ठीक है। रश्दी का पता है हमें भी, ठीक है, लेकिन उसके ऊपर अलग से session कर देंगे अगर इंपॉर्टेंट रहा तो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। अगली जो न्यूज़ है ना वो थोड़ी सी आपके पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्यों है, इसमें इंफॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वो इंफॉर्मेशन है रामसर साइट से रिलेटेड। अभी इन दिनों जिस दिनों हमारी क्लासेस वगैरह नहीं हो पा रही थी, देश के अंदर रामसर साइट्स की संख्या बढ़कर हो गई चौंसठ, सिक्सटी फोर, ठीक है ना। हाल ही के अंदर इंडिया में नई दस रामसर साइट और जोड़ी गई, जिसकी वजह से भारत के अंदर कुल रामसर साइटों की संख्या चौंसठ हो गई है। ये तथ्यात्मक जानकारी याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब आपके दिमाग में सवाल बनेगा, सर ये रामसर साइट का मतलब होता क्या है? पहला सवाल तो ये बनेगा। बाकी तथ्यात्मक जानकारी जो आप सबको पता होनी चाहिए कि ईरान के अंदर रामसर नाम से जगह है, वेटलैंड डिक्लेरेशन कौन से दिन हुआ था, कौन सी साल में हुआ था, ये थोड़े थोड़े फैक्चुअल डेटा हैं। सबसे ज्यादा रामसर साइट यूके के अंदर है, सबसे बड़ी रामसर साइट कहाँ है, ये सारे फैक्ट्स मैं हालांकि आपके साथ साझा कर दूंगा। लेकिन उसी के बाद बीच में एक जानकारी और कि भैया ये रामसर साइट होती क्या है, और दूसरी इंपॉर्टेंट बात वेटलैंड क्या होता है, है ना, ये बड़ी बात है। अच्छा देखिए एक बात बताइए, आप सबने समुद्र के अंदर पानी देखा है, नदी के अंदर पानी देखा है, लेकिन क्या आपने किसी समुद्र या किसी नदी को वेटलैंड कहते हुए सुना है? गीली जगह, वेटलैंड का मतलब आर्द्र भूमि कहते हुए सुना है? होपफुली आपने नहीं सुना होगा। लेकिन आपने किसी तालाब को वेटलैंड सुना होगा, और अगर आप कॉमन सेंस ड्राइव कर पाएं तो यहीं से वेटलैंड की अवधारणा निकल कर आती है। आपने कभी समुद्र में पक्षियों को अंडे देते हुए नहीं देखा होगा, आपने कभी नदी के अंदर भी किसी पक्षी को बैठते हुए नहीं देखा होगा, लेकिन आपने किसी तालाब में किसी पक्षी को रुकते हुए देखा होगा, किसी पक्षी को तैरते हुए देखा होगा, उसके अंडों को बगल के पेड़ों पर देते हुए देखा होगा। इसका अर्थ क्या है, आइए इसको थोड़ा समझते हैं। मेरे प्यारे साथियों, जल का वो लेवल कि जमीन और जल अपने एक सामंजस्य के रूप में रहें, वो सभी जगह वेटलैंड्स कहलाती हैं। सामान्यतया नदियां या फिर कोई बहुत बड़ा समुद्र, इन्हें वेटलैंड कंसीडर नहीं किया जाता। लैंड और वाटर का जो कॉम्बिनेशन है ना, दैट इज वेटलैंड, ठीक है। अब वेटलैंड्स में क्या होता है, अब जैसे मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछता हूं, क्या आपको ऐसा लगता है कि देश में कुल मिलाकर चौंसठ ही वेटलैंड है? भाई देश में अभी क्या कहा गया है, चौंसठ साइट्स हमारे यहां पर रामसर साइट्स बन गई हैं, ऐसी वेटलैंड चौंसठ हो गई हैं, ठीक है। तो फिर एक सवाल बनता है कि सर क्या हमारे देश में केवल चौंसठ ही वेटलैंड है क्या?
आंसर फिर अच्छे से डिस्कस करते हैं, देखते हैं। मैं अपने ही शहर की बात अगर करूं तो मेरे ही शहर के अंदर सिलीसेढ़ लेक है। राजस्थान के लगभग आधे जिले ऐसे हैं जहां पर बड़ी बड़ी लेक्स हैं, क्योंकि राजस्थान में वाटर का जो सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स हुआ करता था वो लेक था। ऐसे ही आप उदयपुर चले जाइए, वहां पर लेक से लेक है, उसका नाम ही लेक सिटी है। तो क्या हर लेक को हम वाटर वेटलैंड कह देंगे क्या? आंसर है यस। हर लेक, तालाब सब वेटलैंड है, लेकिन उन्हें रामसर साइट नहीं कहते। फिर ये रामसर साइट क्या होती है? तो भैया रामसर साइट क्या होती है ना, एक ऐसा वेटलैंड जिसकी अगर सुरक्षा नहीं की गई तो पक्षियों को, आसपास रहने वाले इकोसिस्टम को बड़ा नुकसान हो जाएगा। अब पक्षी भी कौन से वाले? विशेष रूप से जो एक जगह से दूसरी जगह जाते हों, अर्थात जो माइग्रेट करने वाले पक्षी हों, भले ही वो देश के अंदर ही एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हों, लेकिन अगर उसकी वजह से ओवरऑल इकोसिस्टम को नुकसान पड़ जाए तो ऐसे संकटग्रस्त वेटलैंड्स को रामसर साइट में डाल दिया जाता है। फिर आप पूछेंगे इससे क्या होता है? बड़ा सवाल तो यही है ना। मान लीजिए कि मैंने कह दिया सर आपके शहर अलवर की जो सिलीसेढ़ लेक है कल को इसे रामसर साइट का दर्जा दे दिया, फिर क्या फायदा हो जाएगा? तो बेटा ऐसा दर्जा देने पर आपको अलग से बजट मिलना शुरू हो जाता है। किस बात का? कि इसकी सुरक्षा करिए, इसको वापस जीवित करिए, इसमें अगर कोई नुकसान है तो उसे हटाइए, इसके अंदर वापस पुनरुद्धार करिए। आ गई बात समझ में? तो उम्मीद है कि रामसर साइट का दर्जा मिलना कोई बहुत बड़ी उपलब्धि नहीं है, या यूं मत समझिए कि इस उपलब्धि का मतलब यह है कि देश को पता नहीं अवार्ड मिल गया। अवार्ड नहीं, चिंता की बात है कि आपके देश के अंदर कई जगह ऐसी हैं जो नेशनली नहीं इंटरनेशनली इंपॉर्टेंट हैं, यानी उनको अगर कुछ नुकसान पहुंचा तो पूरी दुनिया को उस नुकसान का हर्जाना भुगतना पड़ेगा। जैसे राजस्थान के अंदर केवलादेव पक्षी उदाहरण है। तो केवलादेव जो हमारे यहां पर बर्ड सेंचुरी है, उस बर्ड सेंचुरी को रामसर साइट का दर्जा प्राप्त है। अब उसको दर्जा इसलिए दिया गया क्योंकि उसमें बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड दुनिया भर से आते हैं, इस वजह से उसकी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए उसे रामसर साइट का दर्जा दिया गया। उम्मीद है कि आप लोगों को यह जानकारी समझ में आ गई हो। अगर आ गई हो तो थम्स अप करके बता दीजिएगा। अब जानकारी मतलब किस प्रकार से दुनिया ने सबसे पहले इस बात की शुरुआत की, तो साहब सबसे पहले इसकी शुरुआत हुई थी 2 फरवरी 1971 के अंदर, जहां पर सभी सरकारों ने आपस में मिलकर के इस बारे में जानकारी ली। सबसे पहले 2 फरवरी इसी कारण से वर्ल्ड वेटलैंड दिवस मनाते हैं। ईरान के अंदर एक जगह है रामसर, उसके नाम के ऊपर इस जगह का नाम रामसर साइट पड़ा है। यहां पर कोशिश करते हैं कि दुनिया भर के जितने भी वेटलैंड्स हैं उनकी सुरक्षा कैसे की जाए।
आप वेटलैंड में इस प्रकार के नजारे देख सकते हैं, पानी और पानी के साथ में उगती हुई घास नजर आ सकती है, यही वेटलैंड का निशाना निशानी होती है, ठीक है ना। तो रामसर साइट्स हमने बता दी, वाटर मतलब ये क्या होती है, कैसे होती है, ये मैंने बता दी। दुनिया में अभी कुल मिलाकर 2100 वेटलैंड ऐसे हैं जो इंटरनेशनली इंपॉर्टेंट हैं, आप इन्हें समझ सकते हैं, ठीक है ना। तो हमारे देश में कुल 10 नए वेटलैंड रामसर साइट के अंदर ऐड कर दिए गए हैं अगस्त 2022 के अंदर। इनमें से 9 रामसर साइट अकेले तमिलनाडु के अंदर हैं, जो मैं आपके सामने यहां पर दिखा रहा हूं, आप इन्हें देख सकते हैं। ये रहे सारे के सारे मैप के ऊपर। अब बोलने से तो कोई फर्क पड़ नहीं जाएगा। इस पूरे कंटेंट को कमेंट मतलब क्लास खत्म होने के बाद मैं टेलीग्राम Ankit Avasthi सर के नाम से जो है वहां पर डाल दूंगा, आप इनको पढ़ लेना। हमने एक एक के बारे में और भी जानकारियां यहां पर मेंशन कर दी हैं। गल्फ ऑफ मन्नार है कि या वेम्बनाडु वेटलैंड वेटलैंड है, है ना, ये सारी की सारी रामसर साइट जितनी भी हैं इन सबको यहां पर मेंशन कर दिया गया है। एक उड़ीसा की है जिसका नाम है सतकोशिया गॉर्ज, उसको भी यहां पर शामिल किया गया है, ठीक है ना। ये सारी जानकारियां हमने आपके साथ 10 वेटलैंड के बारे में सेट कर दी हैं। इसके अलावा 10 रामसर साइट अब उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु दोनों में हो चुकी हैं। यूनाइटेड किंगडम में दुनिया की सबसे ज्यादा रामसर साइट 175 है। वेटलैंड डे 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। चिल्का लेक उड़ीसा और केवलादेव नेशनल पार्क राजस्थान सबसे पहली रामसर साइट थी इंडिया के अंदर। यह फैक्चुअल डेटा है जो आप लोग याद कर चुके होंगे, और नहीं भी किए हो तो इस स्लाइड से याद कर लेना, इसमें और कुछ बताने का नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। session को शेयर करना जारी रखें, अगली न्यूज की तरफ हमारी आगे जानकारी बढ़ती है। मेरे प्यारे साथियों, जैसा कि आप मेरे पीछे उड़ते हुए अभी एक जहाज को देखें, मैं दिखाऊं दोबारा से, देखना उड़ेगा, ये गया, एकदम सफेद था ना। इसका नाम पता है क्या है? व्हाइट स्वैन। ये आरबीआई वाला ब्लैक स्वैन नहीं है जिसने आर्थिक मंदी की चिंताएं बढ़ा दी थी, यह है सफेद हंस। इस सफेद हंस की चर्चाएं आजकल देश में तगड़ी चल रही हैं। कहा जा रहा है कि इंडिया रूस से एक बड़ा सफेद हंस खरीदने जा रहा है। क्या है ये? इसका नाम है टुपोलेव टी यू वन सिक्सटी। हम इसे व्हाइट स्वैन बोल करके ही, सफेद हंस बोलकर ही संबोधित करेंगे ताकि थोड़ा आसान रहे। क्या है सर ये? ये दुनिया का सबसे विध्वंसक बम वर्षक माना जाता है। बम वर्षक? तो इतने दिन से हम क्या कर रहे थे? क्या हमारे पास में कोई भी बम वर्षक नहीं था क्या? बाय the way sir, ये बम वर्षक सुनने में थोड़ा सा अटपटा लग रहा है, अंग्रेजी में बॉम्बर बोल लो। हमने कहा हाँ तो बॉम्बर सुन लो। बॉम्बर क्या होता है सर? हमने कहा भाई बॉम्बर मतलब एक ऐसा हवाई जहाज जो अपने अंदर भरे बम और बम भर के किसी पर गिरा दे, तो बॉम्बर। क्या बात करते हो गुरुजी, अपन ने राफेल खरीद रखा है, मिग खरीद रखा है, सुखोई खरीद रखा है, इतने हवाई जहाज हमारे पास ऑलरेडी हैं, क्या ये बम नहीं गिरा सकते क्या?
गिरा सकते हैं ना, कौन मना कर रहा है? तो बोले फिर? मैंने कहा भाई ये जो बम गिरा सकता है इसकी क्षमता जानोगे तो आश्चर्य कर जाओगे। बोले कितना? हमने कहा पैंतालीस हजार किलो बम तो ये गिरा सकता है। बोले मतलब? मैं कहा जितना राफेल वाफेल का वजन नहीं है उससे ज्यादा तो ये बम गिरा सकता है। तो यूं कहो ना, इससे अच्छा तो एक काम नहीं करो सर, अपनी जो हवाई जहाज उड़ती हैं उनके अंदर ही भर के भेज दो बम गिराने हो किसी के ऊपर। समझ में नहीं आ रहा, मतलब ऐसा क्या है कि दुनिया का सबसे विध्वंसक नाम दिया जा रहा है, कहा जा रहा है कि अगर ये आ गया तो भारत की एयरफोर्स की शक्ति डबल हो जाएंगी। और एक मिनट रुको, आपको कहां से पता चला कि हम कुछ ऐसा करने जा रहे हैं? सरकार ने कहा ऐसी कोई बात? और तो और एक बात बताओ, ऐसी स्थिति में जब अमेरिका इतना नाक फुलाए बैठा है कि नहीं रशिया से कुछ नहीं लेना है, तो इंडिया इतना बड़ा बम, बम, बम वर्षक खरीद लेगा। और क्या इसलिए खरीद लेगा कि इतना बड़ा सामान ले जाके जा किसी पे गिरा के आ जा, चार पांच राफेल भेज के गिरा देना। बताओ इसके बारे में और खासियत क्या है? ये दुश्मन के ऊपर जब बम गिरा के आता है ना, दुश्मन को पता ही नहीं चलता कहां से आया था। तो मतलब, मतलब इसमें स्टेल्थ टेक्नोलॉजी लगी है। अब ये क्या होता है सर? अरे एक ऐसी टेक्नोलॉजी जो रडार की पकड़ में ही नहीं आती। हवाई जहाज आया, आके गोले गिराया, बड़ी इज्जत से गोले गिराया, आपको पता ही नहीं चला गोले कहां से आए, आप मुझे प्राकृतिक आपदा समझते, इतने में ये लौटकर वापस आ गया। बहुत खतरनाक है भाई, इतना खतरनाक है कि अमेरिका खुद से विध्वंसक जहाज मानता है। दुनिया में पता है कुल कितने? पैंतीस, थर्टी फाइव तो टोटल है ये, और वो सबके सब रशिया के पास हैं। लेकिन इंडिया एक बात पकड़ लिया रशिया वालों की। क्या बात पकड़ लिया बताऊं? मॉस्को ने हमसे कहा था एक बार, ये सर्गेई लावरोव है ना रशिया वाले, इन्होंने कहा था इंडिया कुछ भी मांग ले हम सब देने को तैयार हैं। इधर देखो, Moscow ready to provide anything India wants to buy. हमसे इंडिया कुछ भी खरीदना चाहे हम बेचने को तैयार हैं। इंडिया हमारी गुड बुक्स में है, रशिया ने यह कहा था। इंडिया ने कहा मौका अच्छा है, सस्ते में मिलेगा माल। बोले सर सुनो ना, एक सफेद हंस पैक कर दो। बोले क्या सर क्या चाहते क्या हो? बोले हम सर यही चाहते हैं। साथियों आपके सामने जो ये न्यूज़ है ये मैं कटिंग दिखा रहा हूं आपको द यूरेशियन टाइम्स की। यूरेशियन टाइम्स का नाम से जो अखबार है इसमें ये कटिंग लिखी है, white swan for India air force ex chief, Indian air force के एक्स चीफ अरूप साहा, उन्होंने हाल ही में एक जगह पर एक मंच पर बयान देते हुए ये इशारे ही इशारों में कह दिया। अब आप पूछेंगे उनकी बात को इतनी वैल्यू क्यों दे रहे हो? तो आप मेरी बात को वैल्यू ना दें, क्योंकि वो देश के भाई एयरफोर्स के चीफ रह चुके हैं। उन्होंने अपनी बात कुछ कही है, इसका मतलब कुछ होगा। उनके टाइम पर भी इंडिया इस तरह की प्लानिंग कर रहा होगा। उन्होंने हिंट दिया है, क्या कहा है कि hint at possible acquisition of Russian Tu one sixty bomber to counter China's might. China जो चाहता है हमारे साथ कुछ करना, तो इंडिया इस समय कोशिश कर रहा है रशिया के उस बॉम्बर को परचेज करने की जो दुनिया का सबसे घातक बम वर्षक माना जाता है। एक ऐसा बम वर्षक जो किसी देश पर गोले गिरा करके भी आ जाए तो पता ना चले कि गोला गिरा दिया था। इन दिनों यूक्रेन के केस में यही तो हो रहा है। यूक्रेन के पास ये थोड़ी है कि रडार नहीं है, उसके ऊपर गोले गिराने आता है, आके चला जाता है, पता ही नहीं चलता। आप पूछेंगे सर थोड़ा सा फोटो तो दिखा दो, इतना गोरा है, देखो देखने में वाकई है हंस का सा लगता है। इधर देख लीजिए, एकदम चोंच सी निकली हुई है इसके अंदर, इतना बड़ा माल ले जा भाई साहब, डेढ़ लाख किलो के आसपास वजन है इसका। जहां अपने ये तेजस जो है ना, ये सत्रह हजार किलो के आसपास वजन, इसका डेढ़ लाख किलो वजन है। हजारों किलोमीटर तो ये एक बार में उड़ लेता है। ये अलग ही है। ये यूएसएसआर ने उस समय बना लिया था जब यूएसएसआर था, उसके बाद से खुद के पास सर्विस में लेने में इनको दस पंद्रह साल लग गए, क्योंकि समझ से परे चल रहा था ये था क्या, ये अलग ही चीज बना ली थी इन लोगों ने, ठीक है ना। तो आप यहां पर देख सकते हैं Russia T U one sixty, India is going to get the world's most dangerous bomber jet T U one sixty. Mahindra की एक गाड़ी आती है टीयूवी, ठीक है, इसी प्रकार से इसको याद रख लेना, T U one sixty from Russia, इसे आप व्हाइट स्वैन के नाम से जानते हैं, ठीक है, सफेद हंस के नाम से जानते हैं। अब एक चीज और बताता हूं, इसी यूरेशियन न्यूज को जब मैं पढ़ रहा था एक जानकारी और निकल कर आई। अच्छा, आपको पता है रशिया ने इन दिनों एक हाइपरसोनिक मिसाइल का टेस्ट किया है। आपको पता नहीं याद होगा कि नहीं, मैं पढ़ा चुका हूं आपको। कोई भी जानकारी जब मैं पूछूं ना याद होगा या नहीं, बस उसको मेरा नाम लिख के गूगल कर लिया करो, कहीं ना कहीं डला हुआ मिल जाएगा, मैंने पढ़ा रखा होगा। जिरकॉन नाम से एक मिसाइल है, मैंने पढ़ाई है आज से कई दिनों पहले आप लोगों को। जिरकॉन यदि याद आ जाए तो एक बार बस थम्स अप कर देना, हाँ हाँ सर याद आई, चाहे झूठा ही हाँ कर देना इतनी रात को, पर कर देना, है ना। जिरकॉन नाम से मिसाइल है, नाइन मैक की स्पीड से चल सकती है, हाइपरसोनिक मिसाइल है। रूस के द्वारा हाल ही में उसकी टेस्टिंग की गई थी, यह मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। कर देना, ऐसे ही कर देना, बस यूं कर देना, याद आ गया। अच्छा, पता है आपको इस यूरेशियन टाइम की बात अगर मान ली जाए ना तो अंदाजा यह भी लगाया जा रहा है कि भारत जो ब्रह्मोस टू बना रहा है, by the way BrahMos one world की सबसे तेज क्रूज मिसाइल कंसीडर की जाती है, लेकिन जिरकॉन रशिया ने बना ली तो ऑब्वियसली वो हाइपरसोनिक मिसाइल कैटेगरी में आ गई। रशिया इंडिया का जो ब्रह्मोस टू बन रहा है उसमें जिरकॉन टू वाले ही सारी प्रॉपर्टीज हमको दे रहा है। इधर आइए देखिए, India's first hypersonic missile could be modelled on Russia's ferocious Zircon missile not to be exported, CEO.
हम ब्रह्मोस का नया वर्जन लेके आ रहे हैं, ब्रह्मोस टू। ब्रह्मोस टू जिस जो ज्यादा वार हेड ले जा सकेगी, ज्यादा तेज गति से चल सकेगी, मैक नाइन दुनिया की सर्वश्रेष्ठ स्पीड पर उड़ सकेगी। उस मिसाइल में जिरकॉन के तत्व, जिरकॉन वही जो रशिया की मिसाइल है, क्योंकि ब्रह्मोस असल में हमने रशिया की मदद से ही बनाई थी। ये हमको सुनने में मिल रहा है, सुनने में तो न्यूज अच्छी अच्छी मिल रही है। अब आपके दिमाग में आएगा सर एक मिनट, आप बात तो कर रहे थे टी यू वन सिक्सटी की, अचानक आप जिरकॉन पर पहुंच गए। हमने कहा नहीं, न्यूज मिली तो चिपका दी, क्या था। तो ऐसी स्थिति में कहा जा रहा है कि भारतीय रक्षा सूत्रों के हवाले से कि हम लोग अपनी इंडियन एयरफोर्स के लिए टी यू वन सिक्सटी परचेज करने की बात कर रहे हैं। यह सबसे एडवांस बॉम्बर जेट होगा दुनिया का यदि इंडिया इसको परचेज कर लेता है तो। यह जानकारी पूर्व वायुसेना प्रमुख अरूप साहा ने अपने एक भाषण में बताई है। उसके बाद यह सुर्खियों में आना, इंटरनेशनली कवर होना शुरू हो गया है। यह कोई चाणक्य डायलॉग करके जगह है, वहां पर अपना भाषण दे रहे थे। इंडियन एयरफोर्स के 2016 तक ये एयर चीफ रहे हैं। इनके द्वारा इस बात, बात को कहा गया कि हम लोग क्या चाह रहे हैं। अच्छा, यह बात अचानक उठ कैसे गई? अचानक इसलिए उठ गई क्योंकि चाइना जो है ना, वो इन दिनों भारत के बॉर्डर के नजदीक अपने बॉम्बर लेकर आ रहा है। आपका दिमाग फिर चकराएगा, तो क्या हमारे पास कोई बॉम्बर नहीं है क्या? नहीं है। हमारे पास फाइटर जेट्स हैं, हम उनके थ्रू ही बॉम्ब फेंक देते हैं, लेकिन हमारे फाइटर जेट्स जो हैं वो रडार पर दिख जाते हैं। आपने देखा नहीं था क्या? हमारा मिग 21 पाकिस्तान में जब बालाकोट एयर स्ट्राइक करने गया था तो उसी को तो टारगेट करने उधर से एफ सिक्सटीन चला आया था, क्योंकि दिख गया था कि कोई डालने आ रहा है। ये आ गया तो दिखेगा ही नहीं, गोला डाला चला आया, आ गए घूम फिर करके। तो ऐसी स्थिति में इनके द्वारा चाइना वाले जो हैं वो हमारे बॉर्डर के नजदीक एच सिक्स के बॉम्बर नाम से अपना बॉम्बर स्थापित कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में भारत के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि हमें अगर अपने बॉर्डर्स को सुरक्षित रखना है। अब हम चाइना, अब सोचो, हम पाकिस्तान को थ्रेट के रूप में कंसीडर नहीं करते। देखो ऑनेस्टली स्पीकिंग, इंडिया अब कोई भी प्रिपरेशन पाकिस्तान को ध्यान में रखकर नहीं करता है कि पाकिस्तान ने ये कर दिया तो ये कर देंगे, अब हम उसको कंसीडर नहीं करते हैं। अब हम अपनी रक्षा जरूरतों की पूर्ति चाइना को ध्यान में रखकर करते हैं। चाइना के साथ क्या-क्या संभावित है, इसलिए हम एस फोर हंड्रेड को भी ले जाएंगे तो लद्दाख में जाके खड़ा करेंगे ताकि चाइना से निपटा जा सके। पाकिस्तान को हम थ्रेट में कंसीडर नहीं करते, हम मानते हैं कि ये आतंकवादी भेजता है, उससे हमारे मतलब मनोरंजन होते रहेंगे, युद्ध अभ्यास के नाम पर इसके लोगों को मारते रहेंगे। हम अब आगे की लड़ाई लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। तो उस स्थिति में ना हम चाइना को काउंटर करने के सारे काम कर रहे हैं। हम, हम पाकिस्तान से हट चुके हैं अब, ठीक है, मतलब तुम बाड़ा को अभी खेल लो, तुम्हारा मनोरंजन भी जरूरी है, नहीं तो तुम्हारी सरकार कैसे चलेगी। तो T U one sixty M is the world's heaviest supersonic aircraft. अब सोचिए, सुपरसोनिक एयरक्राफ्ट है जो कि उन्नीस सौ के अंदर सोवियत यूस यानी कि जो उस समय का यूएसएसआर था उसने अपने साथ एज ए स्ट्रेटेजिक बॉम्बर अपने साथ शामिल किया था। इसकी खासियत यह है, अब ये कई बार अपग्रेड हो चुका है। 2014 में इसका सबसे अपग्रेडेड वर्जन बनकर तैयार हुआ है। भारत के पास अभी तक कोई भी बॉम्बर नहीं है और अगर ये जेट हमें मिलता है तो ये देश का पहला बॉम्बर होगा। क्या होता है बॉम्बर जेट वो मैं आपको बता दिया। यह बॉम्बर 40,000 फीट की ऊंचाई पर 2220 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकता है। एक बार में 12,300 किलोमीटर की उड़ान भर सकता है। 960 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यह उड़ने की क्षमता रखता है। आप सोचिए 1.10 लाख किलोग्राम तो इसका वजन है। भाई साहब वजन देखोगे आप तो आप देख के आश्चर्य हो जाओ। वजन देखो आप इसका कितना ज्यादा वजन है। इसको चलाने के लिए ना वायुसेना के चार वायु सैनिक लगते हैं। आपने फ्लाइट्स में दो पायलट्स को, पायलट और को पायलट बैठा देखा होगा, इसको चार लोग चलाने में लगते हैं। एक पायलट, एक को पायलट, एक बम बॉर्डियर और एक डिफेंसिव सिस्टम ऑफिसर, यानी कि सब तरह के काम करने वाले लोग इसके अंदर बैठते हैं, तब जाकर के ये चलता है। ये इसकी खासियतों में शुमार चीजें हैं। तो मैंने आप लोगों को ये सारी की सारी जानकारी यहां पर साझा कर दी है। क्या कर सकता है, कैसे कर सकता है। उम्मीदों के अंदर पंख तब लगे जब इसके बारे में किसी जिम्मेदार व्यक्ति के द्वारा चर्चा की गई। अगर ऐसा होता है तो निश्चित ही भारत के लिए यह एक उपलब्धि के रूप में भी कंसीडर किया जाएगा, लेकिन एक चैलेंज के रूप में भी कंसीडर किया जाएगा। अब आप पूछेंगे चैलेंज कैसे सर? चैलेंज इसलिए मेरे प्यारे साथियों क्योंकि अमेरिका ऑलरेडी भारत को काफी वेवर दे चुका है। जब हमने एस फोर हंड्रेड परचेज किया तो हमारे साथ में काटसा यानी countering American adversaries through trade sanction act, यानी अमेरिकी दुश्मनों से सामान परचेज करने पर अमेरिकी प्रतिबंध। तो संभव है कि भारत इस प्रकार के नेगोशिएशन अगर रूस के साथ करेगा तो उसे अमेरिकी प्रतिबंधों का सामना करना पड़ सकता है। ठीक है, उम्मीद है कि आप इस बात को समझ गए हो। ये साहब इन दोनों की तस्वीर है जो कुछ बड़ा करने के इशारे करती है। चलिए यहां तक की जानकारी आपको समझ में आ गई होगी ऐसा मैं मानता हूं। सेशन को शेयर करना, लाइक करने के लिए बार-बार बोलने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं साथियों। आप सबके मन में चल रहा होगा, हालांकि कई व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज ने तो ऋषि सुनक को प्रधानमंत्री पद तक की शपथ दिला दी है, लेकिन अभी तक ऐसा हुआ नहीं है। ऋषि सुनक और लिज ट्रुस, इनके बीच का चल रहा विवाद क्या नस्लीय भेदभाव का शिकार हो चुका है? क्या ऋषि सुनक गोरे न होने की कीमत चुका रहे हैं? क्या ऋषि सुनक ब्रिटिशर्स की मानसिकता जिसकी वजह से उन्होंने दुनिया के इतने देशों पर राज किया उसकी कीमत चुका रहे हैं? ये बात हम क्यों बोल रहे हैं? ये बात हम इसलिए बोल रहे हैं कि इतने राउंड जीतने के बाद जब अपनी पार्टी के नेताओं से वोट प्राप्त करने का समय आया तो लिज ट्रुस का आंकड़ा हिल चुका है। हालांकि वोटिंग अभी नहीं हुई है, समय है वोटिंग में, लेकिन जो आंकड़े ऑनलाइन डेटा से प्राप्त हो रहे हैं उनसे जानकारी ये मिलती है कि ब्रिटेन के अंदर जो कंजर्वेटिव लोग हैं, या फिर ये समझिए कि जो रूढ़िवादी लोग हैं, जो श्वेत लोग हैं, उनकी पहली पसंद श्वेत लिज ट्रुस हैं, ना कि ऋषि सुनक। साथियों, बोरिस जॉनसन जब से सरकार गई है ऋषि सुनक का फोन नहीं उठा रहे हैं। क्यों नहीं उठा रहे हैं? क्योंकि वो मानते हैं कि बोरिस जॉनसन का पीएम पद ऋषि सुनक के इस्तीफा देने के बाद ही तो गया था। ठीक उसी प्रकार से ऋषि सुनक बोरिस जॉनसन को लगातार कॉल करने की कोशिश कर रहे हैं। इसी बीच में बोरिस जॉनसन अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं को, क्योंकि अल्टीमेटली डिसीजन उस दिन होगा जिस दिन पार्टी कार्यकर्ता किसे वोट देते हैं, ऋषि सुनक या लिज ट्रुस को। बोरिस जॉनसन सभी जगह जा जा करके लुज, लिज, लिज ट्रुस का समर्थन कर रहे हैं और ऋषि सुनक का विरोध कर रहे हैं। खैर, इन सब बातों के साथ साथ एक और फनी चीज हुई, और वो ये कि लिज ट्रुस और ऋषि सुनक देश के अंदर पार्टी कार्यकर्ताओं को मोटिवेट करने का प्रयास कर रहे हैं कि हम चीन के साथ क्या बर्ताव करेंगे, हम आ गए तो महंगाई से कैसे निपटेंगे, हम आ गए तो किस प्रकार से एम्प्लॉयमेंट बढ़ाएंगे, वगैरह वगैरह। इसी बीच में आम आदमी पार्टी, हैं? क्या बोल रहे हो सर, आम आदमी पार्टी? क्या ब्रिटेन में भी आम आदमी पार्टी ने चुनाव खड़ा कर दिया है? हाँ जी सर, ब्रिटेन में खड़ा नहीं किया है, इंडिया के अंदर आम आदमी पार्टी के कुछ चाहने वालों ने अपने आम आदमी पार्टी के फैन पेज पर एक मैसेज सर्कुलेट किया, और वो था कि साहब ऋषि सुनक भी केजरीवाल मॉडल से हुए प्रभावित। अब आपका दिमाग एकदम चकराएगा, क्या बात कर रहे हो, मतलब ऋषि सुनक केजरीवाल को फॉलो कर रहा है, पागल हो गया है क्या, मतलब उल्टी गंगा बहना शुरू हो गई है क्या? तो बोले क्यों ऐसा क्यों कह रहे हो? क्योंकि ऋषि सुनक ने भी हाल ही में ब्रिटेन में वादा किया है मुफ्त बिजली का, <laughs> जो कि ट्रंप कार्ड था केजरीवाल का। कहां पर? पंजाब में। क्योंकि पंजाब के किसानों को मुफ्त बिजली का वादा करके ही तो सरकार आ गई। हालांकि केवल एक कारण यही नहीं था, लेकिन फिर भी ये एक कारण था। और यही तो वजह है कि जो इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल है उसका विरोध पंजाब में बहुत हो रहा है, क्योंकि मुफ्त के वादे यानी फ्रीबीज ज्यादा नहीं चल पाएंगे, सुप्रीम कोर्ट का आदेश है। ऐसी स्थिति के अंदर ऋषि सुनक ने अपने वहां पर बिजली मुफ्त करने का क्या वादा किया, आम आदमी पार्टी के चाहने वालों ने अपने वेब पेज पर चिपका डाला कि ऋषि सुनक केजरीवाल से हुए प्रभावित। ठीक है, तो साथियों आपके सामने ऋषि सुनक के संबंध में जितनी भी जानकारियां थी वो मैं ऑलरेडी आपके साथ में सेशंस में साझा कर चुका हूं। ब्रिटिश पीएम बनने की रेस में ऋषि सुनक टॉप पर चल रहे थे। बोरिस जॉनसन की सरकार गिरने वाली है, ये मैंने आपको पहले बता दिया था, एक महीने पहले, तीन वीक पहले सारी न्यूज बताई। रेडी फॉर ऋषि सुनक मैं काफी बार आपको बता चुका हूं। तो साथियों, आगे चलने वाले जो कार्यक्रम हैं उनमें यूगोव नाम से एक वेबसाइट है जिसने पोल कराया। उस पोल में यह जानकारी प्राप्त हुई कि ट्रुस ने सुनक से 28 फीसदी ज्यादा वोट प्राप्त किए हैं, यानी पार्टी कार्यकर्ताओं के अंदर 28 फीसदी पसंद है लिज ट्रुस और सुनक 30 फीसदी के साथ सेकंड नंबर पर दिखाई दे रहे हैं। पार्टी के जो परमानेंट मेंबर हैं उनका सुनक को समर्थन नहीं मिल रहा है। पार्टी के हर 10 में से 6 मेंबर ट्रस के साथ हैं। पार्टी के स्थायी मेंबर्स में से 96% श्वेत हैं। सवाल बड़ा है कि क्या कलर्स की वजह से ऋषि सुनक को प्रधानमंत्री के पद से हाथ धोना पड़ सकता है, क्योंकि ब्रिटेन के अंदर जो भी रूढ़िवादी लोग हैं वो सफेद को ही पसंद करते हैं। लिज ट्रुस जो कि यहां की विदेश मंत्री रही थी, फॉरेन सेक्रेटरी कह सकते हैं, ऐसे ही ये ये यहां के वित्त मंत्री रहे थे। इनके दोनों के ही पद की उम्मीदवारी क्या है वो मैं आपको बता चुका हूं। यूगोव नाम से, यानी कि योर गवर्नमेंट टाइप से एक समझ लीजिए एक पोल हुआ, उसमें ट्रुस को अट्ठावन फीसदी लोगों ने, लोगों से मतलब है पार्टी कार्यकर्ताओं ने, और सुनक को तीस परसेंट वोट मिले। यहां पर आप देख सकते हैं, क्योंकि जॉनसन सुनक से चिढ़ रहे हैं, ऐसी स्थिति में ऋषि सुनक को वो जिम्मेदार मानते हैं कि मुझे पद से हटाने वाला कोई और नहीं अपितु ऋषि सुनक ही था। साथियों, 5 सितंबर को कंजर्वेटिव पार्टी के अंदर लगभग 2 लाख सदस्य वोट करेंगे और वो ये डिसाइड करेंगे कि इन दोनों में से वो किसे प्रधानमंत्री के पद पर या पार्टी के हेड के रूप में देखना चाहते हैं। 5 सितंबर को होने वाली वोटिंग से पूर्व ऋषि सुनक और लिज ट्रुस अपने अपने तरीकों से लोगों को अपने समर्थन में लाने का प्रयास कर रहे हैं। पीएम बनने की रेस में लिज ट्रुस पिछड़ रहे हैं, लिज ट्रुस से पिछड़ रहे हैं फिलहाल ऋषि सुनक। ट्रुस और खुद के बीच के मतों में फर्क को अब कम करना ही इनका सबसे बड़ा उद्देश्य है। अगर हम सर्वे की बात करें तो लिज ट्रुस को ज्यादा समर्थन मिल रहा है ऋषि सुनक के कंपैरिजन में। दोनों ही अपने द्वारा चीन के साथ कितना लड़कर सामना कर पाएंगे ये प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं। जहां ऋषि सुनक कहते हैं कि ड्रैगन को दुनिया, ड्रैगन दुनिया के लिए खतरा है, वहीं लिज ट्रुस कहती हैं कि चीनी कंपनियों को मैं बंद कर दूंगी यदि मैं प्रधानमंत्री बन गई। चीन बोलता है कि भैया हमें लेकर के क्यों चुनाव लड़ रहे हो, अपने अपने मुद्दों से लड़ो ना यार। सुनक कौन है, क्या है, इनके बारे में मैं ऑलरेडी कई बार आपको बता चुका हूं। श्वेत मेंबर्स यानी व्हाइट पीपल जो है वो 21% रूढ़िवादी इंग्लिश हेरिटेज ट्रस्ट से हैं। यही सबसे बड़ा चैलेंज है क्योंकि वो रूढ़िवादी लोग व्हाइट को ही पसंद करते हैं। कंजर्वेटिव पार्टी में 96% जो श्वेत मेंबर हैं उनमें से ये जो संख्या है यही सबसे बड़ी दिक्कत के रूप में ऋषि सुनक के लिए बन करके आ रही है। आने वाला समय देखना होगा कि ऋषि सुनक ने जो मुफ्त बिजली का वादा किया, बिजली के बिल से निपटने के लिए जो ये वादा किया, इसको आम आदमी पार्टी कैसे कैश कराती है।
उम्मीद है कि आप सभी साथियों को ये जानकारी समझ में आई हो। ये थे दुनिया भर के अपडेट, जानकारियां आपके साथ में साझा की गई, आप भी आगे इन्हें साझा करें, ये आपसे उम्मीद की जाती है। कोशिश करेंगे कि आपके rna session को जब तक पॉसिबल हो तब तक लेता रहूं, जब तक मुझे कोई व्यवधान आगे ना आए। आज के लिए इतना ही। यहां से आगे यानी क्वेश्चन नंबर 5 से आगे क्वेश्चन नंबर 6 से लेकर के क्वेश्चन नंबर कहां गया, हाँ क्वेश्चन नंबर 15 तक के जो क्वेश्चंस हैं वो वन लाइनर फॉर्मेट में आपको यहां पर दे दिए गए हैं। क्लास पूरी होने के बाद वो हमारे टेलीग्राम Ankit Avasthi सर पर आपको प्राप्त हो जाएंगे, आप वहां से उन्हें प्राप्त कर सकते हैं। पीडीएफ फॉर्मेट में आपको सारी जानकारियां मिल जाएंगी। आज के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी यह है, क्लास खत्म होने के बाद मैं यह लिंक भी आपके साथ पिन कर दूंगा। कल शाम 6 बजे आपकी एक क्लास होने जा रही है अभिजीत रॉय के साथ में। यह है UPSC टॉपर 50वीं रैंक। इनके साथ हम चर्चा करेंगे कि UPSC की तैयारी के दौरान क्या करें और क्या ना करें। साथ में हम चर्चा करेंगे प्रीलिम्स ओरिएंटेड गाइडेंस की। आप इस session को ज्वाइन कर सकते हैं। शाम 6 बजे का session है, फ्री ऑफ कॉस्ट session है, जिसका लिंक कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया जाएगा। आप परसों के दिन शाम 7 बजे भी UPSC टॉपर 39th रैंक के साथ प्रीलिम्स की तैयारी की स्ट्रेटेजी डिस्कस कर पाएंगे। इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करने के लिए आपको कुछ करना नहीं है। एक लिंक मैं आपको अभी सेंड कर रहा हूं कमेंट बॉक्स में, आप वहां पर जाएं, अपने आप को एनरोल कर लें। बस रेफरल कोड ANKIT10 यूज कर लें। इसके साथ साथ मैं टेलीग्राम Ankit Avasthi सर के नाम से जो है वहां पर भी लिंक सेंड कर रहा हूं, आप वहां पर भी हमें कनेक्ट कर सकते हैं, जहां से आपको सुलभ लगे वहां से कर सकते हैं। Unacademy के साथ पढ़ने के लिए आप हमारे ऑफर्स का लाभ ले सकते हैं। Unacademy में इस समय जो ऑफर्स चल रहे हैं वहां पर UPSC कैटेगरी के अंदर जो डिस्काउंट है वो 43% के अराउंड चल रहा है। 20% को आप एस सम 43 कर सकते हैं। इस सैटरडे को मेरी क्लासेस शुरू हो रही हैं, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। SSC कैटेगरी के अंदर मॉडर्न हिस्ट्री का बैच शुरू हो रहा है। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी टेक्निकल टीम को 7878158882 पर कॉल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि सभी एक दूसरे के साथ सुरक्षित महसूस करें।